जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel new सरकारी जॉब्स में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे ये जो इंडियन कोस्ट गार्ड यानी कि भारतीय तटरक्षक की नई भर्ती आ रही है, इसकी वैकेंसी की डिटेल्स के बारे में बात करेंगे। तो ये जो भर्ती आ रही है, ये ऑल इंडिया के लिए सीधी भर्ती आ रही है इंडियन कोस्ट गार्ड की ओर से। एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में अगर हम बात करें तो आपके पास कम से कम दसवीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए अगर आप इस भर्ती में अप्लाई करना चाहते हैं। तो ये जो भर्ती आ रही है, जो पूरे भारत के लिए सीधी भर्ती आ रही है इंडियन कोस्ट गार्ड की ओर से, मेल एंड फीमेल दोनों इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे, चाहे आप इंडिया की किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, आप इस पर अपना Application Form फिल कर सकते हैं। इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में हम इस वीडियो में बात करेंगे, लेकिन ये बताने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल न्यू सरकारी जॉब्स को, जॉब्स के रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ये जो इंडियन कोस्ट गार्ड की नई भर्ती आ रही है इसकी वैकेंसी की डिटेल्स के बारे में। तो इसमें आपको Indian coast guard group C यानी कि engineer driver, Sarang Lashkar, fire engineer driver, इस तरह से आपको काफ़ी सारी पोस्ट इस वैकेंसी में देखने के लिए मिलेगी। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की अगर हम बात करें जो इंडियन कोस्ट गार्ड की ओर से एडवर्टाइजमेंट की गई है वो की गई है टोटल छियानवे वैकेंसी। इसके बाद हम बात कर लेते हैं मंथली सैलरी के बारे में। तो अगर आपका इस भर्ती में सिलेक्शन हो जाता है तो जो मंथली सैलरी आपको दी जाएगी इस जॉब में वो दी जाएगी 5200 से लेकर 20200 तक आपको मंथली सैलरी मिलेगी इस जॉब में, अगर आपका इस भर्ती में सिलेक्शन हो जाता है तो। इसके बाद हम बात कर लेते हैं इस भर्ती में जो आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट किया जाएगा उसमें मेल कैंडिडेट्स के लिए क्या क्राइटेरिया है एंड फीमेल कैंडिडेट्स के लिए क्या क्राइटेरिया है। सबसे पहले हम हाइट क्राइटेरिया के बारे में बात कर लेते हैं। तो जो मेल कैंडिडेट्स के लिए मिनिमम हाइट रखी गई है वो रखी गई है 165 सेंटीमीटर एंड जो फीमेल कैंडिडेट्स के लिए मिनिमम हाइट रखी गई है वो रखी है 152 सेंटीमीटर। चेस्ट क्राइटेरिया के बारे में अगर हम बात करें तो जो नॉर्मल चेस्ट होनी चाहिए वो होनी चाहिए मिनिमम 80 सेंटीमीटर एंड जो एक्सपेंडेबल चेस्ट होनी चाहिए मिनिमम वो होनी चाहिए 85 सेंटीमीटर और जो मिनिमम एक्सपेंशन होना चाहिए आपकी चेस्ट में वो होना चाहिए 5 सेंटीमीटर का। तो ये बात होगी इस भर्ती में जो आपका फिजिकल टेस्ट किया जाएगा उसके बारे में। और फ्रेंड्स अगर आपने जो हमारा टेलीग्राम चैनल है वो ज्वाइन नहीं किया हुआ तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने का फायदा आपको ये होगा कि जो भी जॉब की न्यू Notification आएगी उसकी लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले इसी चैनल पे मिल जाती है। सो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए हमारे टेलीग्राम चैनल को, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों इसके बाद हम बात कर लेते हैं ये जो इंडियन कोस्ट गार्ड की ओर से नई भर्ती आ रही है इसके Notification के शॉर्ट में ओवरव्यू के बारे में। तो ये जो भर्ती आ रही है जो इंडियन कोस्ट गार्ड की ओर से सीधी भर्ती आ रही है। नेम ऑफ द पोस्टर्स की अगर हम बात करें तो इस भर्ती में आपको engineer driver, Sarang Lashkar, fire engineer driver, fireman, इस तरह से आपको काफ़ी सारी पोस्टर्स इस वैकेंसी में देखने के लिए मिलेगी। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की अगर हम बात करें जो इंडियन कोस्ट गार्ड की ओर से एडवर्टाइजमेंट की गई है वो की गई है छियानवे वैकेंसी। अप्लाई मोड जो रहेगा इस भर्ती के लिए वो रहेगा ऑफलाइन। आपके ऑफलाइन Application Form फिल किए जाएंगे, आप अपना ऑफलाइन Application Form फिल कर सकते हैं। जॉब लोकेशन जो रहेगी इस भर्ती के लिए वो रहेगी ऑल ओवर इंडिया, यानी कि इंडिया में कहीं भी आपकी पोस्टिंग की जा सकती है अगर आपका इस जॉब में सिलेक्शन हो जाता है। तो इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि कौन से कैंडिडेट इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे। तो ऑल इंडिया के मेल एंड फीमेल कैंडिडेट इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे, चाहे आप इंडिया की किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, आप इस पर अपना Application Form फिल कर सकते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपके पास कम से कम दसवीं पास की मार्कशीट, बारहवीं पास की मार्कशीट या फिर डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए। एज लिमिट क्राइटेरिया के बारे में अगर हम बात करें तो आपकी जो एज है वो 18 से 30 साल के बीच बीच में होनी चाहिए। वहीं पे कुछ कैंडिडेट्स के लिए जहां पे रिलैक्सेशन भी दी गई है, जैसा कि जो कैंडिडेट ओबीसी से बिलोंग करते हैं उनके लिए 3 साल की रिलैक्सेशन दी गई है। वहीं जो कैंडिडेट एससी या एसटी से बिलोंग करते हैं उनके लिए 5 साल की रिलैक्सेशन आपको मिलेगी एज लिमिट में। इसके बाद हम बात कर लेते हैं मंथली सैलरी के बारे में। तो अगर आपका इस भर्ती में सिलेक्शन हो जाता है तो जो मंथली सैलरी आपको दी जाएगी इस जॉब में वो दी जाएगी 5200 से लेकर 20200 तक आपको मंथली सैलरी मिलेगी इस जॉब में, अगर आपका इस भर्ती में सिलेक्शन हो जाता है। तो इसके बाद हम बात कर लेते हैं इस भर्ती को लेकर कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो जो स्टार्टिंग डेट है Application Form को फिल करने के लिए वो स्टार्ट हो चुकी है, यानी कि इसके जो Application Form है वो लगना स्टार्ट हो चुके हैं। और जो लास्ट डेट है Application Form को फिल करने के लिए वो है थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी 2022, यानी कि 31 जनवरी तक इसके जो ऑफलाइन Application Form है वो फिल किए जाएंगे। इसके बाद हम बात कर लेते हैं Application Form की फीस के बारे में। तो चाहे आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपकी यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फीस नहीं लगेगी Application Form को फिल करने के लिए। सिलेक्शन प्रोसेस जो रहेगा इस भर्ती के लिए, जाने की इस भर्ती में जो सिलेक्शन की जाएगी वो कैसे की जाएगी, तो सबसे पहले तो आपका रिटन एग्जाम होगा, देन आपका फिजिकल टेस्ट किया जाएगा एंड लास्ट में आपकी एक फाइनल मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी। और अगर आपका फाइनल मेरिट लिस्ट में नाम आ जाता है देन लास्ट में आपके डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन की जाएगी आपकी ज्वाइनिंग के लिए। तो इस तरह से इस भर्ती में कुछ सिलेक्शन किया जाएगा। तो ये बात होगी इस भर्ती के शॉर्ट में ओवरव्यू के बारे में। तो दोस्तों लास्ट में हम बात कर लेते हैं कि अगर आप एलिजिबल हैं और अप्लाई करना चाहते हैं इस भर्ती में, देन आपके पास कौन-कौन से डॉक्यूमेंट होना जरूरी है। तो सबसे पहले तो आपके पास अपना date of birth proof certificate होना चाहिए। एजुकेशन सर्टिफिकेट में आपके पास कम से कम 10वीं 12वीं या डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए। इसके अलावा अगर आपके पास कोई अदर क्वालिफिकेशन या एक्सपीरियंस है आप वो भी अप्लाई कर सकते हैं Application Form के साथ। इन सभी डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ आपके पास अपना आधार कार्ड या फिर पैन कार्ड भी होना चाहिए एज आइडेंटिटी प्रूफ। इन सभी डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ अगर हम बात करें तो आपके पास अपना कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए अगर आप एस सी, एस टी या ओबीसी से बिलोंग करते हैं, एंड 4 पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भी आपके पास होने चाहिए लाइट कलर बैकग्राउंड में। तो अगर आपके पास ये सभी डॉक्यूमेंट्स हैं तो आप सक्सेसफुली अप्लाई कर सकते हैं इस भर्ती के लिए। इसके बाद हम बात कर लेते हैं पोस्टल एड्रेस के बारे में कि जो फिल किया हुआ Application Form है वो आपको किस एड्रेस पे सेंड करना है। तो जो आपका फिल किया हुआ Application Form है वो आपको इस एड्रेस पे सेंड कर देना है लास्ट डेट से पहले पहले। इसके बाद अगर हम बात करें कि अगर आप इस भर्ती के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं, जैसा कि इस भर्ती का ऑफिशियल Notification पढ़ना चाहते हैं, Application Form पढ़ना चाहते हैं या फिर हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना चाहते हैं, तो इन सभी के लिंक आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएंगे। वेबसाइट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप हमारी वेबसाइट पे आके सब चेकआउट कर सकते हैं इस भर्ती के बारे में। और दोस्तों जो होमगार्ड की नई भर्ती आ रही है, अगर आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी हुई तो आप वो वाली वीडियो भी देख सकते हैं। महिला एंड पुरुष दोनों के लिए जो भर्ती आ रही है होमगार्ड डिपार्टमेंट की ओर से। एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में अगर हम बात करें तो आपके पास कम से कम दसवीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए। जो जो भर्ती आ रही है, जो ऑल इंडिया के लिए सीधी भर्ती आ रही है, मेल एंड फीमेल दोनों इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे, चाहे आप इंडिया की किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप वो वाली वीडियो भी देख सकते हैं, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।